नमस्कार में अहुद व्या बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है 15 अप्रेल दिन सोमबार खब्रक्यों बनने से पहले एक मैजर सुर्खियों पर राजी के सर्चक प्रसक्षर संस्थानों को किया जाएगा सुद्रेद 85 साल सर्दे कुमरवाले मद्दाताओं में बिहार तीसरे अस्थान पर सियम नितीज के पास सर्चक संग में इस मामले को लेकर लिखा पत्र आज उपते सूर्य को अर्ग देने के साथ ही छटका होगा समापत पेट्रोल पंपर होने वाले गरबरी की यहां कर सकते हैं शकायत आज होगा आसेड़ी और एसारेच के बीच आईप्रियल का तीसवा मुकाबला अब चले बरते हैं बिहार के अब तके 25 बरे खबलों के और विस्तार से S.S.C. ने 3712 पदों पर निकाली भरती S.S.C. द्वारा 3712 पदों पर भरते निकाली गई है इस भरती के लिए आविधन प्रिक्रिया शुरू है और आविधन करने के इंतिन तारीख 7 मई 2014 है इस भरती के लिए जरूरी है कि मिधवारों ने बार्वी पास किया हो इस भर्ती के लिए जरूरी है कि मिद्वारों की उम्र सीमा 18 वर्से से लेकर 27 वर्स तक होनी जाएगे उम्रिद्वारों का चैन टीर 1 और टीर 2 की परेक्षा के तहट किया जाएगा भर्ती से संबंदित चर्डिक और अधिक जानकारी के लापिस का अधिकारिक वेबसाइट और अधिक सूचना को देख सकते हैं राजी के सिक्षक प्रसिक्षन संस्थानों को किया जाएगा सुधरेड सिक्षा विभाग सिक्षकों को नियमत रूप से भेतरीन प्रसिक्षन की विवस्था करेगा इसको लेकर विभाग ने निर्न लिया है कि राजी के सिक्षक प्रसिक्षन संस्थानों को सुधरिट करेगा इसके लिए वितिये वर्स 2024-25 के लिए 215 करूर खर्च करने की स्विक्रती दी गई है विभाग ने जारी आदेस में कहा है कि सक्षकों के आवासी और गैर आवासी ये प्रसक्षन में गुनवत्ता का विसे इस्थिहान लखना है इसके लिए जरूर ये कि प्रसक्षन संस्थानों के आधारबूत सरचना विक्सत हो संस्थानों में आधारबूत सरचना के विकास निर्मान जर्नोद्वार के साथ ही तकनीकी सेवाओं के विकास के लिए उक्तरासिस विक्रत की गई है बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे दसरत मांजी के बारे में दसरत मांजी का जन 14 जनवरी वर्स 1934 में बिहार के गहलोर में हुआ था लोग इन्हें माउंटेन मैन के नाम से भी जानते हैं ये गरीब मजदूर थे इनकी पतनी का नाम फालगुनी देवी था जब फालगुनी जसरत मांजी के लिए खाना ले जा रही थी तो दर्रे में गिर गई और दवाई के आभाव में उनका निधन हो गया क्यूंकि बाजार दूर था और पहारी रास्तों को पार करते हुए बाजार पहुचा जा सकता था कभी किसी और के साथ ऐसी दुरगटना ना हो और अपनी पतनी के सकस्ट दाई निधन से सोक में आए मांजी ने किवल एक हतोरी और छेनी से अकेले ही 360 फूट लंबे और 30 फूट चौरेवा 25 फूट उझे पहार को काट के सरग बना दिया जिसके बाद लोगों के बीच में चर्चा में आए 22 फर्स के परिस्रम से नहोंने अतरी और वजीर गंज ब्लॉक की दूरी को 55 किलोमेटर से 15 किलोमेटर में बदल दिया पतनी के लिए प्यार और आने वाली पीधी के लिए युगदान के लिए आज भी दस्रतमान जी की सरहना होती है 17 अगस्त वर्स 2007 में यह हमें अलविदा कह गए 85 साल से अधिक उम्रवाले मद्दाताओं में बिहार तीसरी अस्थान पर एक आखरे से पता चलाए कि देश में 85 साल से अधिक उम्रवाले मद्दाताओं में बिहार तीसरी नमबर पर है तो वहीं 40% से अधिक दिव्यांग मद्दाताओं में विहार दूसरे नमबर पर है आपको बता दे कि महाराष्ट में 85 साल से अधिक उम्रवाले मद्दाताओं की संख्या सब से अधिक है और इसके साथ ही महाराष्ट पहले अस्थान पर है तो वहीं उत्तर प्रदेश इस माम पर दन फर्म भेजा जा रहा है उसके बाद वे पोश्टर बैलेट के माधिम से मतदान कर पाएंगे हालांके इन मेंसे जो मतदाता मतदान भूत पर जाकर मतदान करना चाहे वो वहाँ जा सकते हैं पेट्रोल पंपर होने वाले गरवरी की यहां कर सकते हैं शकायर बाई किया गारी चलाने वाले हमेसे कई लोग है जो भी पेट्रोल और डीजल वाले बाहन चलाते हैं उन्हें गारी में तेल भरवाने के लिए समय समय पर पेट्रोल पंप जाना परता है लेकिन कई बार पेट पेट्रॉल या डीजल आपको चाहिए थे उससे आपको कम ही मिले हैं तो ऐसे इस तिती में आप सिकायद भी कर सकते हैं इस तरह की गरबरी होने पर आप पेट्रॉलियम मिनिस्ट्री के हेल्प लाइन नंबर 180023335555 पर सिकायद कर सकते हैं अगर आपकी शिकायद सहीं पाई जाती है तो पेट्रॉल पंप मालिक पर सकत कारवाई के तहत उनके लाइसेंस को भी रद किया जा सकता है क्या आपके साथ पेट्रॉल पंपर इस तरह का मामला हुआ है हमें कॉमें करके जरूर बताएं रिकॉर्ड संख्या में जनता मांग रही रोजगार साथ लाग से जाने वाले रोजगार मेले में भाग लेने वाले बेरोजगारों के लिए NCS पोर्टल पर निवन्दन जरूरी होता है वितिय वर्स 2015-16 से और्लाइन निवन्दन की प्रक्रियाद जारी है जिलावार आकरा देखे तो पट्ना में सबसे अधिक बेरोजगार है पट्ना के 49, 400,501 लोगों ने रोजगार के लिए निवन्दन कराये हैं दूसरे पाइदार पर समस्तिपूर है जहां 49,170 लोगों ने निवन्दन कराये हैं आज उक्ते सूरे को अर्ग देने के साथ ही छट का होगा समापन आज चैती छट का चौथा दिन है आज उक्ते सूरे भगवान को अर्ग देने के साथ ही छट जैसे महापर्व का समापन होगा बता दे के जोरान व्रती भगवान सूरे को अर्ग देने के साथ ही पूजा अर्चना करेंगे मालूमों कि नहाई खाय के साथ चैती छट की शुरुवात हुई थी प्रसाद के रूप में छटी मईय और भगवान भासकर को मुख्य रूप से ठेकुआ और कई फल चरहाई जाते हैं छट को लेकर प्रदेश में कई जगों पर एक अलग ही माहौल देखने को मिल दहा था आज छट के समापन के साथ ही विरती लंबे उपवास को तोर कर पारण करेंगे बिहार पैटन में आज हम बात करेंगे स्रीक्रिस्न विज्ञान केंदर के बारे में स्रीक्रिस्न विज्ञान केंदर विहार की राजधानी पटना में गांधी मैदान की पास स्थित है इसकी अस्थापना वर्स 1978 को होई थी इसका नाम बिहार के पहले मुख्य मंत्री स्रीक्रिस्न सिंग के नाम पर रखा गया है इस विज्ञान केंद्र में आपको कई अद्भुत चीजे देखने को मिल जाएंगी इसमें डाइनासोर की कृतरिम सनचना सबसे खास है इसे देखकर बच्चे काफी आकरसत भी होते हैं यहां स्कूली बच्चों को खास कर विज्ञान से संबंद्र कई चीजे देखने को और सीखने को मलती है अगर आप भी कहीं घूमने का प्लैन बना रहे हैं तो यहां आ सकते हैं डॉक्टर का सपना देख रहे हिंदी चात्रों को भी बिहार सरकार देगी खुश ख़बरी स्वास्त विभाग ने बिहार में डॉक्टर बनने का सपना देख रहे हिंदी चात्रों के लिए बड़ी पहल की है दरसल स्वास विभाग ने निरने लिया है कि विहार में अब मेडिकल की परहाई हिंदी में होगी इस सम्मद में स्वास मंत्री मंगल पांडे ने विभाग की समेक्षा की है साथ ही अधिकारियों को इस दिसा में काम करने के सुझाओ भी दिये है आपको बदा दे कि विहार में ये पहल मध्यप्रदेश के मेडिकल कॉलेजों को देख कर उठाया गया है दरसल मध्यप्रदेश के मेडिकल कॉलेज में भी MBBS की परहाई हिंदी में हो रही है मेडिकल की परहाई अब हिंदी में करवाई जाएगी इससे हिंदी भासी बच्चों को कितना फाइदा होगा हमें कॉमेंट करके ज़नुर बता है जाने रेलवे में छोटे बच्चों को मिलने वाली सुविधा के बारे में हम इसे कई लोग ऐसे होंगे जिन के लिए ट्रेन से सफर करना काफी आराम दैक होता है ट्रेन का सफर आराम दायक होने के साथ ही अन्य ट्रांस्पोर्टेशन से काफी सस्ता भी होता है रेलवे द्वारा ट्रेन से यात्रा करने वाली यात्रियों को भी कई सुविधाएं दी जाती है इसी में से एक सुविधा है छोटे बच्चों को रेलवे में नहसुल की यात्रा जो बच्चे एक से चार वर्स तक के हैं रेलवे द्वारा उनके यात्रा का किराया नहीं लिया जाता है और नहीं उन्हें कोई रिजर्वेशन करवाने की जरूरत पड़ती है तो वही जो बच्चे 5-12 साल तक के होते हैं उनका केवल हाफ टिकेट ही लिया जाता है क्या आपको रेलवे के इस नियम के बारे में पता था हमें कॉमेंन करके जरूर बताए सीम नितीज के पास सिक्चोक संग ने इस मामने को लेकर लिखा पत्र राजे के विस्विद्याले के सिक्चकों को पिछले तीन महीने से वेतन पें सन्ग भुक्तान नहीं हो रहा है अब इस मामने को लेकर इन सभीने सीम नितीज कुमार से हस्ता छेप करने की मांग की है इस संबन में मुख्य मंत्री इंतीस कुमार को बिहार राजे विस्व विद्याले सक्षक महासंग के कारेकारी कनहिया बहादुर सिनहा और महासंग ने पत्र लिखा है पर मुख्य सचीव के के पार्ठक द्वारा लगातार राजभवन के अधिकारों को चुनौती दी जा रही है बीजेपी के संकल्प पत्र पर ही जदियू लरेगा चुनाब NDA के तरब से बीजेपी के संकल्प पत्र को जारी कर दिया गया है संकल्प पत्र जारी करने के साथ ही एंडिये के सभी घटक दल एंडिये के 400 पार के नारे बुलंदी के साथ लगा रहे है इसी करी में खबर आई ही कि बीजेपी द्वारा जारी किये के घोसना पत्र पर ही जदियों भी चुनाब लड़ेगा मालूमों कि बीजेपी के लावे एंडिये के और किसे भी धल ने अपने संकल्प पत्र को जारी नहीं किया है इस संबन्द में जदियो प्रवक्ता अरविंद निसाद ने कहा है कि एंडिये में एक जूटता है जबकि दूसरी तरफ इंडिया गटवंदन में कोई परिवर्तन पत्र जारी कर रहा है तो कोई घोसना पत्र जारी कर रहा है राज़त प्रत्यासी की प्रचार गारी इस वज़त से हुई जब लखी सराय जुले में जमुई लोकसभा छेतर की राज़त प्रत्यासी अर्चना कुमारी रविदास की प्रचार गारी जब कर ली गई है आपको बता दे कि कई चेक पोस्ट का निरेक्शन करने एसपी पंगज कुमार खुद निकले थे इस दोरान उन्होंने अर्चना रवीदास के प्रचार वाहन के भी जांच की जाज की दोरान उन्होंने पाया कि प्रचार वाहन के परिचालन का मूल आदेश पत्र नहीं है हाला कि इस दोरान वाहन चालक ने आदेश पत्र की एक फोटो कॉपी दिखाई लेकिन S.P. ने आदेश पत्र की फोटो कॉपी को मानने सही नकार कर दिया इस मामले को लेकर S.P. पंकच कुमार ने कहा कि मूल आदेश पत्र वाहन के सीजे पर आगे चिपकाना निवार होता है साथी दूसरे जिले में वहां के प्रवेश के लिए भी आदेश लेना जरूरी होता है उत्तरी पहारी पर पस्टे में विच्छोब के कारण मौसम में परिवर्तन देखने को मिल रहा है बादलों की आवाज जाही प्रदेश में कई जगों पर देखने को मिल रही है आज प्रदेश में मधुबनी सिवर, सीता मरी सुपॉल और अररिया जिले में एक या दो जगों पर हल्की बारिस की संभाव ना जताई गई है साथ ही कहा गया है केने जगों का मौसम सुस्क रहने वाला है प्रदेश का अधिक्तम तापमान 36-38 जिगरी तो कुछ जगों पर 38-40 जिगरी तो वहीं नियुद्व तापमान 24-26 जिगरी रहने की बात कही गई है सारन जिले से 442 लीटर विदेशी सराप के साथ एक सराप कारोबारी हुआ गिरफ़तार एक बार फिर से सराप तस्करी के मामले में मद्दनसेद विभाग को बड़ी सफलता हाथ लगी है दिरसल बिहार के सारंजले के दियारा थाना चेतर से 442.8 लीटर विदेशी सराब पकर में आया है इस सराब के साथ एक सराब कारोबारी को भी बिहार पुलिस ने धरदवोचा है साथ ही एक ट्रेक्टर और एक मोटर साइकल के बरामदगी की खबर भी सामने आई है आपको बता दे कि इस बात की जानकारी बिहार पुलिस ने अपने सोसल मेडिया अकाउंट एक्स प्लेटफॉम पर दी है राज़त चांसद मनोज जहा ने बीजेपी के संकल्प पत्र पर उठाय सवाल लोकसमा जुनाब को लेकर भाज़पा द्वारा संकल्प पत्र जारी किया गया है भाज़पा द्वारा जारी किये गये संकल्प पत्र की चर्चा पिया मोदी ने अपने भासन में भी किये है अब इस संकल्प पत्र को लेकर राजत सांसाद मनोज जादवारा ने सानस साधा गया है उन्होंने काए कि घोस्तना पत्र में से कोई भी आकर दो ऐसी चीजे बता दे जो बहुत अच्छी लगे कोई दो चीज जो जन सरोकार की हो, कोई भी दो चीज जो देश के जरुरत की हो आगे मनोज जाने का कि हवा हवाई बातों से नहीं होता है हम लोगों ने अपने परिवर्तन पत्र के जरिये कई ठोस बिन्दू दिये हैं लेकिन भाजबा के संकल्प पत्र में नौकरी कहा है अचालक जदियों ओफिस पहुंचे सीम नितीस ने नेताओं को चुनावी रन में जीतने के दिये मंत्र सीम नितीस कुमार रभीवार को अचानक जदियों कारयाले पहुंच गये और पार्टी के कारेकरताओं के साथ वर्चूल बैठा की सीम नितीस कुमार ने कारेकरताओं से लोगसभा ठेतर में महाल जाना और उनसे बातीत की वहीं इसको लेकर राजसभा सांसत संजय जहां ने कहा है कि सीम ने बांका भागरपुर किसंगंज पुर्णिया और कटिहार के पाटियों नेताओं से संपर्क किया है इस दोरान सीम के सामने जिला कारेकारेनी जिला ध्यक्ष लोगसभा प्रभारी ने अपनी बात रखी सीम ने सभी को चुनाव को लेकर नर्देश दिये है चुनावी सभा को संबोधित करने आज बिहार के नवादा आएंगे सीम योगी आज यानी 15 अप्रेल को उत्रपदेश के सीम योगी आदितनाथ बिहार की नवादा में चुनावी सभा को संबोधित करने वाले है यहां सीम योगी एंडिये के बीजेपी उमेदवार डॉक्टर विवेक ठाकुर से के लिए वोट मांगेंगे आपको बता दे कि नवादा में सीम योगी की ये जनसभा अगवरपुर प्रखंड के फतेपुर मुर्ब इस्थित डिही आहर मैदान में आयुज़त होने वाली है मुके सहनी ने जनजारपुर सीट से अपने प्रत्यासी के नाम की की घोसना मुके सहनी के महागरवंदन में सामिल होने के बाद राजत खाते से विए पी के हिस्से में तीन सीटे कई है इन तीन सीटों में जनजारपुर लोगसबा सीट का नाम भी सामिल है इस सीट से मुके सहनी ने अपने उमिदवार की घोसना कर दी है दरसर मुके सहनी ने सुमन कुमार को जंजारपूर से अपना प्रत्यासी बनाया है आपको बता दे कि अब जंजारपुर से प्रत्यासी के नाम की घोसना के बाद जल्द ही वियाईपी पारिटी अन्ने दो सीथे गोपाल गंज और मोतिहारी पर भी अपने प्रत्यासी के नाम की घोसना करेगी कारा कार्ट से पवन सिंग के चुनाव लजने पर उपेंदर कुसवाह का बयार आया सामने राश्टी लोग मोचा के अध्यक्त उपेंदर कुसवाह कारा कार्ट लोगसवा सीथ से एंडे की तरब से चुनावी मैदान में उतरे है अब इनके विरुद जाकर बोजपूरी के पावर स्टार कहे जाने वारे पवन सिंग ने भी कारा कार्ट से चुनाव लगने का एलान कर दिया है आपको बता दे कि पवन सिंग ने कारा कार्ट से निर्दलिय चुनाव लगने का फैस्टा लिया है अब पवन सिंग के चुनाव लने पर उपेंद्र कुसवाहा ने कहा है कि मैं किसी वेक्तिव विसेश पर कोई टिपपणी नहीं करना चाहता हूँ कारा कार्ट की जनता को मालूम है कि उन्हें क्या करना है जनता जांती के पियम मोदी का हाथ उपेंद्र कुसवाहा के उपर महा गटबंदन में आते ही मुके सहनी को लगा बड़ा जटका अभी हाल में ही मुके सहनी इंडिया गटबंदन में सामिल हुए है मुके सहनी के इंडिया गडवंदन के तैत महागडवंदन में आते ही लालू प्रसाद यादम ने राज़त कोट्रे से उन्हें तीन सीर दे दिया है अब महागडवंदन में आते ही मुके सहनी को बड़ा जटका लगा है दरसल मुके सहनी की पार्टी वियाईपी से कई नेता जदियों में सामल हो गया है इन में वियाईपी के प्रदिस महा सची वमरेंदर सिंग मुन्ना का नाम भी सामल है जदियों में सामल होने वाले नेताओं ने नितीस कुमार से मुलाकात की है इस दोरान कई नेताओं ने इंधिस कुमार के नीतियों और कारियों की सराहना करते हुए आयोजित मिलन समारों में जदियों की सदस्ता गिरहन की है रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर और संडाइजर्स हैदराबबाद के बीच आज आईपिल 24 का तीसवा मैच होने वाला है इस मैच में RCBB किसी भी तरह मैच जीतने की पूरी कोसुस में होगी वहीं दूसरी तरफ हैदराबाद भी अपने जीत को बरकरा रखने की कोसुस करेगी अगर बैंगलोर किस स्टेरियम की बात करे तो ये पीच बल्ले बाजों के लिए काफी अच्छी मानी जाती है वहीं गेंद बाज इस मैधान पर थोड़े कमजोर पर जाते है इस मैधान का साइज भी छोटा है जिसे बल्ले बाजों को चौके चके लगाने में मजाने वाला है आज के इस मुकाबले में आपको किस टीम का पलरा भारी लग रहा है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं कई कारणों से दर्जय भारत तिहास में आज की तारीख आज के दिन वर्स 1469 में सिख धर्म के संस्थापक गुरू नानक का जन्म हुआ था आज के दिन वर्स 1895 में बाल गंगाधर तिलक ने राइगर किले में सिवाधी उत्सव का उधगाटन किया था आज के दिन वर्स 1994 में भारत सहित 109 देसों द्वारा गैट समझोते को सुरिकरती हुई थी आज के दिन वर्स 2010 में भारत में निर्मित पहले क्रायोजेनिक रॉकेट G.S.L.V.D.3 का प्रचेपन नाकाम हुआ था खरी बोली के प्रथम हाक कावेकार आयोध्या सिंग उपाध्याय का आज के दिन वर्स 1865 में जन्म हुआ था आज के दिन वर्स 1940 में भारत के प्रसिद सारंगी वादक और सास्त्री गायक सुल्टान खान का जन्म हुआ था साइबर अपराद से जोने सिकायद की चक्छू पोर्टल पर इस तरह से दर्ज कर सकते हैं रिपोर्ट फरजी कॉल और मैसेज की ओलान सिकायद के लिए दूर संचार विभाग द्वारा चक्छू पोर्टल लॉंज किया गया है संचार साथी एप पर भी आपको ये सुधा देखने को मिल जाएगी इस पोर्टल के चरिए साइबर क्राइम जैसी कई धोका दरी को रोगने में मदद मिलती है आपको बदा दे कि साइबर फ्रॉर्ण मामले में यूजर्स को कॉल स्मस से फ्रॉर्ण रिपोर्ट करने की भी सुधा चक्छू पोर्टल पर मिलती है साइबर अपराद से जुले किसे भी मामले के शिकायत के लिए सबसे पहले आपको संचार साथी.gov.in पर जाना होगा यहाँ पर सिरिजन सिंट्रिक सर्विस को स्क्रॉल करना होगा फिर टैप के नीचे दियेगर चक्षू option को सिलेक्ट करके मामले के रिपोर्ट डर्ज की जा सकती है सीबीएसी ने सतर के बच्चों को लंच ब्रेक के साथ मिलेगा स्नैक्स ब्रेक. सीबीएसी में ने सतर के बच्चों को कुछ ब्रेक तो दिया ही जाएगा साथ ही दो से तीन पीरिट के बाद बच्चों को 15 मिनट के लिए इस नेक्स ब्रेक भी मिलेगा बच्चों को कैसे परहाया जाएगा इससे लेकर हर विसे के लिए घंटे और पीरिएड सी बीसी द्वारा नय पाठे क्रम में तैह हुए हैं इन सब के अलावे इन दोनों ही कक्षा में सनिवार को किताबी परहाई नहीं होगी किताबी परहाई के जगह बच्चों को एक्टिविटी करवाई जाएगी हम प्रति दिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवार पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपी ऐसी बिहार पुलिस दरोगा समेत एससी जैसी एनन प्रतोगी पर एक्षाओं में काम आएंगे सवाल इतिहास बिहार स्पेसल विग्यान कर अंटरफेर्स और भुगोल से रहेंगे पूछे के पांच सवालों में अपने कितना सही उतर दिया है यह में कॉमेंट करके जरूर बताएं और पहला सवाल है भारत ने मॉणिसस के किस द्वेट में हवाई पट्टी का निर्मान कर आया है जिसका हाली में पेमोदी ने सुभारम किया है ऑप्सने है अगालेगा ऑपशन भी है ग्रैबियर ऑप्सन सी रेमिटेव smelled 9 में से कोई नहीं इसका सहीत रहागालेगा भारत में मुलू सिरी की नाम से किस सहर को जाना जाता है पूर पूर से जोद्पुर इसका सहीत रहागालेगा 1857 के विद्रों का बिहार में किसने नेतरित्व किया था? आप्शन है तात्या टोपे ने, आप्शन B है कुवर सिंग ने, आप्शन C है रानी लक्षमी बाई ने, आप्शन D है मंगल पांडे ने इसका सेतर है कुवर सिंग ने स्वातंत्रता से पूर्व बिहार की पहली गवरनर कौन थे बीटे दिन हमारा दोरा भुशेके सवाल आप लोगों के से बहुत चारे लोगों ने अपना जवाब हमें मारे कोमेंट सक्षन बॉक्स में लिख कर दिया से जिन्होंने वायद और पुझेगे सवाल का जवाब देन के नाम है अगर आप यूटूब से देखना है तो चनल को लाइक करना और सब्सक्राइब अगर आप फेस्बूक से देखना है तो पेज को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद